नमस्कार, GST के मास्टर क्लास के दूसरे दिन आप सभी का स्वागत है, आप राश्टी मीडिया के इंद से सीधा प्रसारान इस वक्त देख रहे हैं, दूरदर्शन के नैशनल चैनल पर इस कारेकरम का भी सीधा प्रसारान किया जा रहा है, श्री हश्मुकदिया जो की राज इस मुद्दे पर आधारित है, छोटे कारोबारी ट्रांजिशन के तयारी कैसे करें, GST के पहले के जो कानून के तहट जो इंपुट टैक्स क्रेडिट है, उसका आप क्या होगा, इन्वाइसिंग कैसे की जाए, GST के तहट इन्वाइसिंग के लिए कितना समय चाहिए, इन विभाग के अधिकारी और जो मीडिया के बंदू है, आप सभी का स्वागत है, राजस्वसच्चिव स्री हस्मुकदिया जी से मैं निवेदिन करता हूँ कि वो अपने इनिशिल निमास्ट के बाद, जो आज का प्रजेंटरिशन है, उसकी एक तरह से गाइडेंस दिया में इसमसकार आज का जो दिया जी स्वागत हैं आज का जो विशे है वो दो विशे के उपर हमारा क्लास होने जा रहा है, एक विशे है ट्रैंजीशन का और दूसरा है इनवोईज का transition के दो पार्ट होते हैं एक तो कि registration number को कैसे transit करना है जो कि हमने कल बता दिया आपको उसको हम migration कहते हैं उसको हम transition नहीं कहते हैं कि registration number को कैसे VET में से या service tax में GST में migrate करना है और दूसरा जो transition का issue है वो अपना जो unutilized talk है या तो input tax credit जो अपने पास पढ़ी है पुराने business की उसको हम नए रेजीम में कैसे उपयोग में ला सकते हैं तो उसका विशे को हम transition का विशे कहते हैं उसके बारे में काफी सारी लोगों को प्रशना है कुछ लोग कह रहे कि मेरी item पहले ही exam थी अब tax में आ गई है तो मुझे क्या input tax credit का कोई benefit मिलेगा पुराने stock के उपर कुछ लोग ये कि रहे कि मेरा unit exam था लेकिन item exam नहीं थी तो क्या मुझे input tax credit मिलेगी इस तरह के अलग-अलग के काफी सवाल लोगों के मन में है उसका समादान हम को आज इस presentation में करना है उसी तरह से invoice में भी जिसको हम bill कहते है कहते हैं न कि व्यापार ही अपना bill book चप पाता है invoice देता है तो invoice के अंदर भी क्या-क्या detail होनी चाहिए उसके लिए कोई particular कोई pro forma सरकार ने दिया है कि नहीं उसके बारे में भी लोगों को बड़ी जिग्यासा है और एक सबसे बड़ी जिग्यासा है कि जो एक नया provision आया है कि अगर आप unregistered dealer से खरीद रहे तो register dealer को reverse charge में tax परने की एक provision आई है तो उसके मामले में भी लोगों को बड़ी उलजन है कि उसका invoice हम कैसे बनाएंगे कब बनाएंगे किस तरह से करेंगे तो वो सब प्रशन भी है और invoice बनाने की तारीख वो भी एक important मसला होता है क्योंकि point of taxability आपको tax कब लगेगा वो भी उसके साथ जुड़ा हुआ विशे है तो ये सब मामलों का आज खुला साहम करेंगे हमारे साथ मुझे खुशी है हमने परिचे करा आते हुए उपेंदर गुपता है जो की policy wing के commissioner है और ये GST का law और rules वगेरा बनाने में भी इनका बड़ा सा योग रहा है और वो आपको बहुत बारिकाई से लेकिन बहुत सरल बासा में प्रश्ण और उत्तर उनके मादियम से ही आपको पुरा विशे को समझाएंगे मैं उपेंदर से विननति करूँ नमश्कार transition issue एक बहुत ही एहम issue है क्योंकि आज जो हमारे पास credit available है वो हम GST regime में कैसे ले सकते हैं किन conditions में मिल सकता है उसके लिए section 140 से 143 जो CGST act है उसमें बहुत detail provision किये गए तो एक-एक situation को हम देखते हैं कि हर situation में मुझे किस चीज का credit मिलेगा मैं carry over ले सकता हूँ या नहीं ले सकता हूँ और कौन सी उनके लिए क्या-क्या conditions है तो पहली situation यह है कि आज मैं registered हूँ GST में और GST में GST से पहले मैं registered हूँ Central exercise में या WET में या service tax में और GST में भी मैं as normal taxpayer register हो रहा हूँ composition नहीं normal taxpayer register हो रहा हूँ तो उस situation में मुझे क्या credit मिलेगा ऐसी इस्तिती में आप आज return file करेंगे Central exercise में भी service tax में भी तीज जून की जो return file होगी वो जुलाई के महीने में file होगी तो उस return में जो भी closing balance होगा उसका आप opening balance के रूप में GST में उसका credit carry over कर सकते हैं जो आपका electronic credit register होगा उसमें आप उस credit को ले सकते हैं तो उसके लिए क्या-क्या आपको पूरा कलना होगा एक तो जैसा मैंने पहले कहा कि आपको normal taxpayer registration होगा register कलना पड़ेगा ना कि yes composition taxpayer दूसरी उसमें condition ये है कि आपके पास closing balance तो है लेकिन उन चीजों से related closing balance है जो GST में उसका ITC मिलता है for example SES है जैसे SES का अगर closing balance है आपकी return में तो क्रिशी कल्यान सेस है या education सेस है उसका credit क्योंकि GST में available नहीं है तो balance महां होते हुए भी आप उसका credit नहीं ले सकते है GST में तीसरी चीज जो condition law में रखी गई है वो ये रखी गई है कि आपने अपने पिछले 6 महीनों की return submit की हुई है इसका मतलब January से June तक की return आपकी submit होनी चाहिए तब ही आपको credit carry over कर सकते है और कितना credit आप लेंगे उसके लिए एक GST rules में एक form रखा गया है जिसको हम GST trend 1 बोलते है और उसकी table 5 में आपको सिरफ declare करना है कि मेरा closing balance इतना था और मेरा opening balance इतना हो गया वो trend 1 जो है आपको एकदम submit कलने की ज़ूरत नहीं है आप उसके लिए तीन महीने का समय rules में रखा गया है और ये भी provision किया गया है कि उसको commissioner उस period को extend भी कर सकता है ऐसी भी condition नहीं है कि आप एक ही बार submit कर सकते हैं अगर आपने submit कल दिया फिर आपको कोई और गलती नजर आई क्योंकि आप return revise कर सकते हैं central exercise में भी return revise कलने का provision है, VAT में भी है service tax में भी है तो अगर आपने return revise की अपनी तो आप 10-1 में जो declare किया उसकी value को भी आप revise कर सकते हैं तो जितना आपका closing balance है, उतना आप carry over कर सकते हैं दूसरी situation ऐसी है कि capital goods आपने खरीदे थे 30 जून से पहले अब central exercise में और service tax में हम 50% credit आज ले सकते हैं 50% credit हम अगले महा में अगले वर्ष में ले, वितिया वर्ष में ले सकते हैं तो जो return में आपका balance होगा उससे related, वो आपका सिरफ 50% होगा, तो जो बाकी बचा हुआ 50% है उसका क्या होगा, क्योंकि वो return में तो होगा नहीं तो उसके लिए ये situation रखी गई है जो provision किया गया है, वो ये है कि आप उस remaining amount जो आपने नहीं लिया था पिछले वित्यवर्ष में और वो return में भी नहीं आ रहा है, इसलिए उतना amount का credit आप ले सकते हैं और उसके लिए आपको trans one भलना पड़ेगा, उसकी table six है उसमें आप वो information भल देंगे यहां मैं ये भी clear कलना चाहूँगा कि कोई भी प्रवधान ऐसा नहीं है कि हम उसको verify करेंगे, तब आप credit लेंगे आप credit सिरफ declaration submit कलने पर ही ले सकते हैं बाद में अगर department चाहेगा किसी particular situation में तो verification कर सकते हैं, लेकिन generally हम verification नहीं करेंगे यह self-assessed tax है, आप जितना आप declare करेंगे, आप उतना credit ले सकते अब उसके बाद दो-तिन situation एक साथ हम देखते हैं, तीसरी situation ऐसी है कि जहां पर मैं आज registered ही नहीं था, क्योंकि मेरी जो है जो मैं बनाता था, या तो मैं डेर करोड से कम था उस situation में क्या होगा या मैं सारे exempted products बनाता था, मैं कोई भी नहीं बनाता था, तो उसमें क्या मुझे credit मिलेगा, आपके पास जो stock होगा 30 जून को, वो raw material का stock होगा आपके पास finished goods का stock होगा finished goods में raw material यूज हुआ होगा, या semi process goods होगी, तो जो provision किया गया है law में वो ये है कि अगर आपके पास ऐसा stock है, और आप unregistered unit थे central exercise में या VAT में, तो आपको credit उतना मिलेगा, जितना आपका inputs जो है stock में पढ़ा हुआ है और inputs जो कि आपने finished goods जो आपके पास stock में पढ़े हुए हैं, उस से related जो inputs used हुआ होगा उस finished goods को बनाने में उस से related आपको credit मिलेगा, लेकिन उसके लिए कुछ conditions निर्दादित की गई हैं, वो तीन situation की condition मैं आपको आगे बताऊंगा, चौती situation ये है कि जहां पर मैं आज composition taxpayer के रूप में registered था जर्णली ये VAT में होगा central exercise में, तो composition scheme थी नहीं, तो उस situation में क्या होगा, कि मैं पहले composition taxpayer था, अब मैं GST में as normal taxpayer register हो रहा हूँ, तो उस situation में क्या होगा, इस situation में भी जो आपके पास stock पड़ा होगा, उसमें जो inputs use हुए होंगे या inputs as such आपके पास पड़े हुए होंगे, उस से related जितना भी credit होगा, वो भी आपको मिलेगा, conditions मैं अभी, जैसे मैंने पहले कहा, कि मैं बताता हूँ अगली situation ऐसी है कि जहां पर मैं dutyable भी बनाता था, exempt भी बनाता था, तो जो मैं dutyable बनाता था, उस से related तो मैं credit भी ले रहा था, उस से related inputs का मेरा credit return में भी आ रहा था, और वो मेरा return में जो credit आ रहा था, जो पहली situation हमने discuss की थी उस से मेरे को transfer हो गया था मेरे electronic credit रहा था, लेकिन ऐसी situation जहां पर मैं दोनों बना रहा था, तो जो exempted से related inputs से, या उसमें जो un exempted goods, जो finished goods से, उसमें जो input यूज़ हुए हुए थे उससे related मेरे को credit आज नहीं मिलता था, लेकिन GST में वो goods taxable हो रही है तो उस situation में मुझको क्या credit मिलेगा, वही credit मिलेगा जैसा पहले हमने दो situation में देखा कि जितने inputs आपके पास stock में हैं, उसका credit मिलेगा, inputs जो finished goods या semi finished goods जो आपके stock में हैं, जो अभी clear नहीं हुए है factory से, उसमें जो inputs हैं, उससे related credit मिलेगा, और उसके लिए conditions हैं, तो हमने देखा कि यह जो तीन situation है, मैं completely exempt था, मैं composition dealer था, अब मैं taxable हो रहा हूँ, मैं पहले exempt था, अब मेरी goods जो हैं, वो limit, taxable हो रही हैं, या मैं taxable और exempt, दोनों activity कलता था, अब मेरी दोनों activity taxable हो रही हैं, इसके लिए मुझे credit क्या मिलेगा, credit मिलेगा, input से related जो मेरे stock में हैं, और जो inputs, जो finished goods जो stock में हैं, उसमें जो inputs use हुए हुए हैं, उस से related credit मिलेगा, यहाँ पर यह बात notice कलने की है, कि यहाँ पर हम credit जो है, वो पहली दो situations में, जहाँ पर मैं exempted और taxable को छोड़ के, जहाँ मैं exempted, completely exempted था, यहाँ मैं composition था, आज मुझे capital goods का credit नहीं मिलता है, तो इन दोनों situation में capital goods का credit नहीं मिलेगा, मुझे मिलेगा सिरफ input से related credit, और दूसरी situation कि input service से related credit भी मुझे नहीं मिलेगा, जो कि तीसरी situation है, जहाँ पर मैं exempted और dutyable दोनो बना रहा था, उस में उस situation में मुझे inputs का credit भी मिलेगा, inputs जो finished goods में contained है, उसका भी मिलेगा, और capital goods का जो credit है, वो भी मिलेगा, क्योंकि आज के law में, अगर मैं दोनों चीजें कलता हूँ, taxable और exempted दोनों activities कलता हूँ, तो मुझे credit पूरा मिलता है capital goods का, तो जो capital goods का closing balance होगा, वो मेरी return से ही आ रहा होगा, क्योंकि मैं return में मैंने credit लिया होगा, या अगर मैंने पिछले साल में ही खरीदी थी, ऐसी capital goods, तो मैंने 50% लिया होगा, तो 50% credit मेरा situation number दो, जो हमने पहले discuss की थी, उससे आ रहा होगा, अब इन तीनों situation में क्या conditions हैं, जिनको मुझे ध्यान में रखना है, credit लेने के लिए, पीछे, और पीछे, आगे चलिए, इसमें जो है condition, जो पूरा कलना है, वो ये है, कि मैं, जो inputs हैं, वो मैं, जिसमें मैं credit ले रहा हूँ, और ये मुझे stock से credit मिल लहा है, तो stock से जो credit मिल लहा है, उसका credit जो है मेरे को, जो मेरे पास, जो inputs मैं use कर रहा हूँ, उससे related मुझे credit मिलना है, उससे related मुझे declaration देनी है, table number seven, trans one में, सिरा मुझे declaration देनी है कि मेरे पास इतना stock है, अगर ऐसा inputs इसमें use हुआ हुआ है, या inputs जो मेरे stock में पड़े हैं, जिन में कि, मैं use नहीं करूंगा taxable supplies को कलने के लिए, तो उसका credit मुझे नहीं मिलेगा, दूसरी situation जो मुझे, दूसी condition जो मुझे पूरी कलनी है वो ये, कि उन inputs पे मुझे credit मिलने की eligibility होनी चाहिए GST regime में, अगर कोई ऐसा item है मेरे stock में, जिसमें या तो पहले credit नहीं मिलता था, या मिलता था, वो inputs जो हैं, उसके लिए, उसके credit के लिए में, GST regime में eligible होना चाहिए credit लेने के लिए, तीसरी और जो सबसे मुझे condition है, वो ये है कि मेरे पास duty paying documents होने चाहिए उससे related credit लेने के लिए, क्योंकि मैं exempted था, हो सकता है मेरे पास duty paying document ना हो, इसलिए एक notification जारी किया गया है, central exercise में, जिसका notification नमबर 21 वटा 2017 है, जो की 30 जून को जारी किया गया, उसमें एक हमने नया document प्रेस्ट्राइब किया है, जिसको हम बोलें credit transfer document, इस credit transfer document को use करके, हाला कि आपके पास duty paying documents हो सकता है, ना हो, तो उस situation में आप ये credit transfer document यूज कर सकते हैं, अपने manufacture से जिससे आपने माल खरीदा था, वो issue करेगा इस credit को, उसके लिए दो-चार conditions हैं, तो CTD की जो condition है, मैं अभी आता हूँ उसके ओपर, next जो condition पूरी करनी है, वो ये है, कि जिन invoice फे मैं credit लेना चाहता हूँ, वो एक साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैं एक जुलाई को credit ले रहा हूँ, तो 30 जून 2016 से पुरानी invoice नहीं होनी चाहिए, अगर वो duty paying document 30 जून 2016 से पुराना है, तो मुझे मैं उस document के ओपर credit लेने के लिए हगदार नहीं रहूंगा, और last situation जो मैंने कहा वो यह कि मुझे declaration देनी है, stock की, वो table 7 और जो form है GST trend 1, जो CGST rules का part है, उसमें मुझे declaration देनी है और इसके लिए भी condition वही है कि 3 महिने में मतलब 30 सितंबल तक declaration देनी है, इस date को बढ़ाया भी जा सकता है, और अगर कुछ गलती हुई तो इस table 7 को revise भी किया जा सकता है, अब मैं credit transfer document के बारे में कुछ परकाश डलना चाहूंगा, यह credit transfer document क्या चीज है, यह जानना ज़ूरी है कि यह credit transfer document excise act में जारी किया गया है, जैसा मैंने पहले कहा notification number 21 बटा 17 से, यह credit transfer document जो है manufacturer से हम जारी करा सकते हैं, और यह imported goods के लिए नहीं है, और अगर 25,000 रुपे पर पीश से value जादा है, तो उस case में हम लोग इसको जारी करा सकते हैं, और 45 दिन के अंदर manufacturer से जारी करा सकते हैं, और उसके base पे में पास duty paid document नहीं होंगे, तो मैं उसका credit ले सकता हूं, यह credit transfer document मैं यूज़ करूँगा, अगर मेरे पास duty transfer document यूज नहीं कर सकता हूँ ये भी एक जानना जहूरी है तो जो manufacturer है जो मैं पहले exempted था या मैं dutyable or exempted बना रहा था मैं composition से normal taxpayer आ रहा हूँ उन सब situation में मुझे credit मिलेगा अगर मेरे पास duty paying documents हैं और उस चीज़ पे मिलेगा जिसका मेरे पास raw material जो inputs मेरे stock में है या inputs मेरे पास finish goods में अब अगर हम trader की बात करें trader जो है आज central exercise में उसको central exercise duty pay कलना नहीं होता है इसलिए उसको कोई उसके पास central exercise document नहीं होते हैं तो उसको कैसे credit मिलेगा एक तो हम CTD के base pay कर सकते हैं जैसे मैंने पहले discuss किया और अगर CTD भी नहीं है तो हमने dream credit का provision किया है अगर आप GST में अठारा person या अठाइस person वाले slab का माल बेशते हैं तो साथ person credit मिलेगा और अगर पांच या बारा person वाले का बेशते हैं तो चालिस person slab मिलेगा ये सिरफ trader के लिए facility है manufacturer के लिए नहीं है ये बात note करने की और इसमें जो और condition है वो ये है कि मुझे GST ट्रेंड टू के में समझे GST ट्रेंड टू में declaration देना होगा और ये जो मेरे को credit मिलेगा मेरे को उस महीने में मिलेगा जिस महीने में मैं goods बेचूंगा और ये scheme छे महीने के लिए valid है अब अगर मैं पहले wet में registered था तो क्या मुझे CST का credit मिलेगा तो उसका CST का कोई credit नहीं मिलेगा मुझे wet का credit मिलेगा और जो CST के जो forms थे C form F form H form उससे related credit मिलेगा उससे credit नहीं मिलेगा जब वो forms आप summit खल देंगे तो उसके बारे में उसका refund मिलेगा next situation है कि मैं पहले ISD के तोर पे registered था तो क्या मैं मेरे को अगर invoice जो है जुलाई के महीने में मिली तो क्या मैं ISD के रॉप में उन invoice जो service tax की invoice मेरे को जुलाई के महीने में मिली मैं credit transfer कर सकता हूँ तो provision किया गया है कि आप उसका भी credit आप transfer कर सकते हैं जिनको आप जो eligible है credit transfer के लिए next situation है कि मैं आज centrally registered था service tax में centrally registered था अब GST में centralized registration का कोई प्रवदान नहीं है तो जो मेरी input का credit था मेरी return एक ही common थी तो एक ही जगा मेरा पूरा credit था तो क्या मैं जब registration लूँगा और हर state में लूँगा तो register उसका credit मेरे को एक ही जगा मिलेगा जा मैं centrally registered हूँ या मेरे को बाकी जगा भी मिलेगा तो प्रवदान किया गया है कि आप जो है जो भी पहले आपने premises दिखाए हुई थी centralized registration में उसमें आप transfer कर सकते हैं और वो declaration आप information उसकी information आप declare file कर सकते हैं in GST train one table eight next situation है कि मेरी मैं GST में तो migrate हो गया लेकिन मेरे कुछ refund claim pending है मेरे कुछ demand pending है मेरे कुछ appeal pending है तो उस situation में क्या होगा तो प्रवदान ये है laws में कि अगर आपका जो है refund मनता है तो existing law मतलब central exercise law, wet law, service tax law में decide होगा और अगर उसमें आपको refund मनता है तो हम cash में भी refund देंगे हाला कि आज cash में refund नहीं मिलता है central exercise और service tax में लेकिन GST में हमने प्रवदान किया है कि आपको refund भी मिल जाएगा और अगर recovery होनी है किसी चीज में क्योंकि मेरी appeal reject हो गई या मेरे against demand create हो गई तो उस situation में हमने प्रवदान किया हुए law में कि या तो पहले हम existing law में recovery करने की कोशिश करेंगे और अगर existing law में नहीं कर पाएंगे तो हम GST law में करेंगे नेक्स situation है कि मैंने contact एक जुलाई से पहले किया था लेकिन supply मैंने एक जुलाई के बात की तो क्या मुझे GST देना है या मुझे पुराना tax देना है तो इसके बारे में provision है कि मुझे GST देना है अगर मैंने पुराने law में tax central exercise या service tax या VAT नहीं दिया हुए तो ये transition provision से related जानकारियां थी अब मैं tax invoice की बात करता हूँ तो tax invoice में अगर हम बात करें तो tax invoice कौन invoice issue कर सकता है tax invoice registered person issue कर सकता है जिसने registration लिया हुए और वो दो situation में कर सकता है या तो वो supply कर रहा है तब जो है वो invoice issue करेगा और या वो service receive कर रहा है unregistered person से तो अगर मैं supply कर रहा हूँ तो उसमें भी एक exclusion रखा हुआ है कि अगर मै ऐसी सप्लाइए करता हूं जिसकी वैल्यू 200 रुपई से कम है और वो B2B स्प्लाइए नहीं है, कोई कंजूमर आ रहा है मेरे पास और मेरे से वो गोर्ड जार्विस पर ले रहा है जिसकी वैल्यू 200 रुपई से कम है और वो invoice insist नहीं कर रहा है तो मैं invoice, individual invoice issue ना करके मैं supply कल दूँगा और end of the day मैं एक consolidated invoice issue कल दूँगा जितनी भी ऐसी supply मैंने की है जिसकी मैंने दिन के दौरान में invoice issue नहीं की दि जहां तक as recipient मुझे invoice issue कलने की बात है तो मुझे ये invoice issue कलनी है उन cases में और उस समय issue कलनी है जब मैं goods या services receive कर रहा हूँ यहां पर एक important provision जैसा राजस सचेस ने पहले कहा था कि हमने यहां पर provision किया है कि आपको invoice तो issue कलनी है लेकिन ये एक बहुत ही ज़्यादा compliance burden आ रहा था तो 9-4 में हमने एक exemption दी है अगर आप 5000 रुपे तक का समान खरीदते हैं एक या एक से ज़्यादा unregistered supplier से तो वो exempt है कोई GST नहीं देना है लेकिन अगर 5000 रुपे से ज़्यादा की purchase है unregistered person से तो क्या हर समय जब मैं purchase करूँगा मुझे invoice issue कलनी है ऐसा नहीं है आपको invoice issue कलनी है तब महीने के अंत में तो महीने के दौरान में ऐसी purchases जो 5000 पर डे from one or more supplier थी उसकी ये consolidate invoice issue करके month end में आप tax दे सकते हैं tax तो 20 of the following month को ही देना है लेकिन invoice जो है आप last day of the month को दे सकते हैं tax invoice में क्या important items हैं जो होने चाहिए एक तो supplier का GST होना चाहिए serial number invoice का होना चाहिए date of issue होनी चाहिए recipient अगर registered है तो उसका GST होना चाहिए क्योंकि उसको credit मिलना है और अगर वो registered नहीं है तो name और address होना चाहिए hsn code होना चाहिए hsn code 2 digit होगा जा 4 digit होगा या 6 digit होगा वो मैंने आगे एक slide में रखा है description of goods or services होना चाहिए और अगर मैं goods बेच रहा हूँ तो quantity होनी चाहिए और क्या होना चाहिए value of supply होनी चाहिए taxable value of supply होनी चाहिए tax rate central tax और state tax का क्या rate है या integrated tax का क्या rate है और अगर sex लग रहा है तो sex का क्या rate है amount of tax कितना है वो होगा place of supply मुझे declare करनी है कि place of supply मेरी क्या है और अगर place of supply और address of delivery bill to ship to cases को handle करने के लिए provision लखा गया है bill to so and so, ship to so and so उस case में मुझे address of delivery देना है और मुझे ये declare करना है कि क्या मुझे reverse charge पर tax तो नहीं देना है इस invoice पर क्या मेरे buyer को तो नहीं देना है और last जो है उसमे signature of authorized signature है, यहाँ पे काफी भ्रांतिया है कि हम e-invice ही issue कर सकते है या digital signature authorized signature के होना चाहिए ऐसा कोई प्रवधान law में नहीं है आप manual invoice भी दे सकते हैं आप बिना digital signature के भी invoice issue कर सकते हैं जो requirement है B2B में supply upload करने की वो कुछ particular detail ही upload करनी है ना कि पूरी invoice तो इस तरह की कोई invoice लगेगी अगर हम देखेंगे या बाद में देख सकते हैं जो जो circle है ये important चीजे हैं जो की invoice में नजर आएंगी HSN code जो है वो कितने digit तक देना है उसका हमने एक notification जारी किया 12 बटा 2017 28 जून को उसमें हमने बोला कि अगर आपकी टलनोवर 1.5 करोड तक है तो आपको HSN code देना ही ना तो आपको invoice में देना है ना आपको return में देना है अगर आपकी डेड़ से 5 करोड तक की टलनोवर है annual टलनोवर तो आपको 2 digit पे देना है और अगर 5 करोड से जादा है तो 4 digit पे देना है invoice कैसे race करेंगे invoice race करने में अगर goods आप supply कर रहे हैं तो invoice replicate में issue होगी और अगर आप services supply कर रहे हैं तो duplicate में होगी अगर goods के case में original copy recipient के लिए होगी जो आपका buyer है duplicate copy transporter को दी जाएगी जो की goods के साथ carry करेगा duplicate copy मेरी office copy होगी और अगर जो supply of services के case में duplicate में होगी original मेरे buyer के लिए होगी duplicate मेरी कुद की copy होगी हमने आज कई राजों में और center में भी invoice का number बताना होता है तो GSTR 1 जो की अब भी file नहीं करने है जैसा आप सबको वदियत है कि दो महीने बाद GSTR 1, 2, 3 का provision आएगा GSTR 3 भी file करने है लेकिन जब GSTR 1 का provision आएगा तो आपने महीने के दौरान में normal taxpayer ने और composition taxpayer ने quarter के दौरान में कितनी invoice issue करी है from which number to which number वो एक table में information भलनी है invoice कब raise करनी है अगर मैं taxable supply कर रहा हूँ तब करनी है goods के case में अगर goods the moment involved है तो जब मैं remove कर रहा हूँ goods तब करनी है अगर moment of goods नहीं है तो जब मैं delivery कर रहा हूँ अपने customer को तब करनी है और अगर return sale or return है तो उस case में within six months में को invoice issue करनी है services के case में क्योंकि ये पता नहीं चलता है कि कि time service issue हुई तो 30 days of supply of service within 30 days मुझे invoice issue करनी है ये आज का प्रवधान है जो service tax में भी है insurance and banking company को 45 दिन का time दिया गया है invoice issue करने का कुछ special cases invoice rules में रखे गए हैं उस case में आपको invoice ना देके कुछ दूसरे document issue करने है तो पहला document है bill of supply अगर आप exempted goods sale कर रहे हैं या service कर रहे हैं supply कर रहे हैं तो आपको bill of supply देना है या अगर आप composition taxpayer है तो भी आपको bill of supply देना है tax invoice नहीं देनी है revised invoice का provision है मैंने registration के लिए apply किया मुझे registration नहीं मिला और मैंने 30 दिन में ही registration apply कर दिया था तो उस दोरान में tax invoice issue नहीं कर सकता हूँ जब मेरे को registration मिल जाएगा तो मैं revised invoice issue कर सकता हूँ जो मैंने already पहले bill of supply issue किया था उसके against अगर मेरे को advance payment मिल ला है तो मैं receipt voucher issue करूँगा अगर मेरे को advance payment मिला था और मैं वो वापस लटा रहा हूँ तो मुझे refund voucher issue करूँगा input service distributor के case में मैं ISD invoice का एक अलग performa है उसमें दूँगा और insurance company के लिए हमने बोला कि insurance policy को ही हम invoice माल लेंगे banking company को बोला bank statement को ही हम invoice माल लेंगे transporter के case में हमने बोला कि जो consignment note issue होता उसको हम invoice माल लेंगे और airlines के case में हमने बोला जो ticket issue होगी उसको ही हम invoice माल लेंगे आपको invoice issue कलने की जहूरत नहीं है कुछ तीन situations ऐसी है जहां पर कि हमें यह नहीं पता चलता है कि हमने कितना supply किया तो उस case में delivery चलान का प्रवधान है invoice rules में वो तीन situations हैं कि अगर मैं liquid gas supply कर रहा हूँ मैं job work के लिए समान भेज रहा हूँ या मैं समान तो भेज रहा हूँ लेकिन supply नहीं है goods on approval basis भेज रहा हूँ तो उस case में delivery चलान इशू करूँगा और export invoice के case में मैं normal invoice issue करूँगा लेकिन मैं उस पे लिखूँगा कि supply meant for export उतना लिखके मैं invoice issue कर दूँगा वो export invoice मनने जाएगी इसके अलावा credit note और david note का भी provision law में किया हुआ है मुझे कब credit note issue करना है credit note issue करना है अगर मैं already tax invoice issue कर चुका हूँ और किसी कारण से taxable value या जो मैं उस पे tax charge हुआ हुआ है वो उसको वो ज़्यादा हो गया उसको कम करना है goods वापस आ रही है उस situation में या मैंने goods और services तो supply कर दी लेकिन recipient को deficient मिली 100 पीज भेजे थे उसको 80 मिले इन situations में मैं credit note issue करूँगा और उन credit note को मैं GST portal में upload करूँगा return के साथ और मैं अपनी liability जो मैंने tax invoice issue करते हुए दिखाई थी उस liability को मैं कम कर सकता हूँ लेकिन liability मैं कम तभी कर सकता हूँ अगर मैंने credit note 30 सितंबर तक अगले साल की 30 सितंबर तक issue किया गया अगर मैंने 30 सितंबर के बात किया तो मैं credit note तो issue कर सकता हूँ लेकिन मैं अपनी liability कम नहीं कर सकता हूँ और दूसरी situation यह है कि मेरी liability, supplier की liability तभी कम होगी जब recipient ने credit अगर लिया हो तो वो reverse कर दे कारण से जो है वो कम हो गई थी मुझे वो value बढ़ानी है value बढ़ानी है या tax liability बढ़ानी है उस case में debit note issue कर सकता हूँ और इस case में कोई ऐसी restriction नहीं है कि मुझे अगले साल 30 सितंबल तक देना है ये जितने भी rules हैं law है और बहुत सारा material हमारी website पे है जिसका url www.cbec.gov.in है और दूसरा है www.cbec-gst.gov.in दन्यवाद एक मैं add करूंगा कि जो हमारी cbec की website है उसके उपर एक I hope कि by now it is uploaded एक search function भी हमने आज upload किया है कि कोई भी व्यक्ति अगर अपनी commodity का hsn code या उसका rate of taxation क्या है जानना चाहता है क्योंकि hsn commodity 11000 commodity total है उसका eight digit तक का code होता है तो उसके लिए अगर वो type करेंगे for example if he wants to type plastic या particular item of plastic तो he can type it and immediately उस item का hsn code और rate जो है वो आपको मिल जाएगा इस तरह की एक सुईदा website पे या तो आज साम तक उपलबद हो जाएगी वो आज upload कर रहे उसको बहुत देनवाद सार अब सवाल और जवाब का सिसला शुरू करते हैं invoicing पर पहले सवाल लेंगे पहला सवाल हमारे पास आया है कि मुझे अभी तक मेरा GST आयन नहीं मिला है तो क्या स्थिती में invoices issue कर सकता हूं और कैसे किया जाए अगर ऐसा नहीं हो तो किस स्थिती में अगर आपके पास PID है तो जैसा कल भी कल की क्लास में भी बताया गया था कि वो PID ही आपका GST होगा तो आप PID को रैफर करके आप invoice issue कर सकते हैं PID क्योंकि GST होगा तो आप अपनी invoice book भी बनवा सकते हैं और जब आपको जो है उस PID के बेस पे आप अपनी invoice issue कर सकते हैं जब GST ना आएगा तो आप GST को डालके फिर आप revise invoice issue कर सकते हैं तो मान लो PID भी नहीं है और नया registration के लिए apply किया है तो भी आप bill of supply या वो इशू कर सकते हैं तो बाद में आप revise invoice issue कर सकते हैं जैसा मैंने अपनी presentation में कहा था कि आपने registration apply कर दिया लेकिन आपको registration नहीं मिला या आपको 30 दिन का समय है registration apply करने में तो क्या बीच में मैं अपनी माल supply नहीं कर सकता आप बिलकुल कर सकते हैं आप bill of supply issue कर देंगे और जब आपको G.S.T.N. मिल जाएगा तो आप G.S.T.N. डालके revise invoice issue कर सकते हैं दूसरा सवाल invoice को ही लेकर कहा है क्या कोई set performer है invoice का या फिर आप किसी भी form में invoice issue कर सकते हैं कोई भी prescribed performa ना तो act में ना rules में रखा गया है सिरफ ये बताया गया है कि आपकी invoice में क्या particulars होने चाहिए उसके कुछ मुख्य बिंदू मैंने अपनी presentation में भी बताये थे तो as long as वो सारी particulars invoice में हैं वो valid invoice होगी कोई भी performa invoice का नहीं है चुकि ये कारेक्रम देश भर के कारोबारी भी इस वक्त online देख रहे हैं पी आई भी of ministry of finance के website के जरीए तो अब कारोबारियों से जोड़े जो काफी सारे सवाल हमाएं पास पहले से आया हुए हैं उनमें एक सवाल ये भी है सर कि क्या सभी मामलों में मुझे tax invoice और या फिर bill of supply issue करना जरूरी है अगर आप registered person है तो आपको tax invoice देना ही है अगर आप registered person है लेकिन आप taxable goods भी बेशते हैं और exempted goods भी बेशते हैं तो आप जो है combined invoice करें तो tax invoice होगी अगर आप taxable goods की और exempted goods की अलग-अलग invoice दे रहे हैं तो exempted goods के लिए आप bill of supply देंगे अगर आप composition taxpayer है तो आप सिरफ bill of supply देंगे आप सिरफ exempted goods भी बेच रहे हैं तो bill of supply देंगे अगला सवाल है अलग-अलग tax rates में अगर मेरे अलग-अलग products आते हैं तो क्या उसे एक mix supply के तोर पर समझा जाएगा यानि एक ही invoice होगी या अलग-अलग invoice मुझे generate करनी होगी अगर आप ऐसे समान बेच रहे हैं जो अलग-अलग tax rate में आ रहे हैं और आप उसकी value भी अलग-अलग दिखा रहे हैं उसका tax rate भी अलग-अलग है तो आप एक ही invoice में सारे items को लिख सकते हैं उसका tax rate है वो लिख सक सकते हैं तो आप एक ही invoice जारी कर सकते हैं जितने भी items हैं और जितने भी tax rates अलग-अलग invoice issue कलने की ज़ूरत नहीं है एक ही single invoice से काम चलेगा दर्शकों में एक सवाल invoice से जुड़ा हुआ हमारे पास है आईए लेते हैं जो भी invoice से जुड़ा एक सवाल करना चाहते हैं जी क्या microphone प्लीज दे सकते हैं जी अगला सवाल सार यह है कि जो reverse charge mechanism है क्या उसका invoice में खुद ही एक तरह से issue कर सकता हूँ अगर आप unregistered reverse charge दो तरीके से हैं एक तो यह है कि supplier registered था वो गुट्चा सर्वेसिस सप्लाई कर रहा है लेकिन tax liability उस पे ना होकर recipient पर है तो tax invoice तो वो issue करेगा जो supplier है मेरे को liability tax pay करने की मेरी है उस case में मुझे invoice जारी नहीं करनी है जब मैं उसका payment करूँगा तो मैं payment voucher issue करूँगा और जब मैं payment करूँगा तब ही मेरी liability है tax pay करने है दूसरी situation यह है कि मैं unregistered person से खरीद रहा हूँ अगर मैं unregistered person से खरीद रहा हूँ तो जब मेरे को वो समान आएगा तब मेरे को invoice issue करनी है और जब मैं उसका payment करूँगा तो मैं payment voucher भी करूँगा लेकिन यहाँ पर एक बात जो मैंने पहले भी कहा था अपनी presentation के दौरान कि अगर मैं unregistered person से ऐसा समान खरीद रहा हूँ जो कि जिसकी value 5000 रुपे per day से कम है मैं एक या एक से ज़्यादा unregistered supplier से समान ले रहा हूँ उसकी total value 5000 रुपे से कम है तो उसको reverse charge में मुझे कोई tax नहीं देना है तो मुझे उसकी invoice भी जारी नहीं करनी है लेकिन अगर वो 5000 रुपे से जादा है तो मुझे monthly invoice issue करनी है month end पे पूरे month के दौरान में जो ऐसी situation से जादा मैंने purchase की जिसपे कि मुझे tax liability आती है मेरी तो मैं consolidate invoice issue कर दूँगा उसमें भी मैं सारे item एक साथ दिखा दूँगा कि ये item unregistered से खरीदा इस पे 5% rate है इस पे 12% rate है like that तो मैं consolidate invoice issue करकर मैं उस पे tax liability अपनी generate कर सकता हूं और मुझे tax देना है जब मैं अपनी return file करूँगा 20 को अगले महीं दे जी प्रीज सवाल करें sir मेरा सवाल एक hsn code और उसके tax rate को लेकर है we are the manufacturer of headlamps which is falling under chapter 8512 and its attracts of duty 28% अगर मैं ये tail lamp ये headlamp टेक्टर के लिए sale करता हूं तो इसकी duty 18% है तो sir मेरा ये question है कि मैं इस पे duty 28% charge करूँ या 18% charge करूँ ये प्रशन जो है न वो आज के विशे के साथ सुसंदत नहीं है उसका जवाब हम बात में जाएगा ये rate related प्रशन है आज के विशे के साथ तो ये सुसंदत नहीं है सब credit debit note को लेकर के एक सवाल है कि जो unregistered supply के साथ में जो credit or debit note जारी किया जाएगा क्या उसके लिए GSTN और ITC claim किया जा सकता है उसके लिए अगर आपने जो है वो unregistered supplier से लिया हुआ समान है उसका credit note debit note हो रहा है तो वो भी invoice की तरह ही निवधारित होगा तो जैसे invoice आप unregistered supplier से खरिते हुए invoice issue कर रहे है जिन situation में अगर वही situation cover होती है तो debit note credit note भी उसी तरह से upload किया जाएगा वो registered person अपनी return में दिखाएगा अब बहुत सारे लोग ये समझना चाहरे हैं कि क्या हम manual invoices भी issue कर सकते हैं या हमें हमेशा electronically ही file करना जरूरी है अगर invoice की बात करें मैंने अपनी presentation में भी कहा था कि आप manual invoice भी दे सकते हैं उसको digital signature भी जहुरत नहीं है ऐसा कहीं law में नहीं लिखा हुआ है कि electronic invoice ही होनी चाहिए जो important है वो ये कि अगर आप B2B supply कर रहे हैं तो आपको कुछ invoice details कुछ details आपको upload करनी है अगला सवाल है जो अभी existing lodge है उसके तहट अगर मैं registered हूँ और अपना एक particular serial number अपने bills पे रख रहा हूँ तो क्या मैं उसे continue कर सकता हूँ अपने आने वाले invoices में जो की GST के तहट में जारी करने जा रहा हूँ आपका decision है आप नया number शुरू करना चाहते हैं एक जोलाई से वो कर सकते हैं अगर आप पुराने को continue करना चाहते हैं वो कर सकते हैं क्योंकि return में आपको बताना है कि मैंने कौन से serial से कौन से serial number तक की invoice इस महीने में जारी किये कुछ सवाल transition से भी related हैं साब उस पर हम जाएंगे ये जानना चाह रहे हैं कि मैं अभी existing laws के तहट तो registered हूँ मैं मुझे कैसे GST के तौर पर register करना होगा क्योंकि बहुत सारे अभी कारोबारी हैं जो अभी registration नहीं कर पाया हैं और इस चीज़ का इंपिजार कर रहे हैं इसके बारे में तो कल चल्चा हुई थी कि अगर आप already registered हैं तो आपको GSTN पे जाके आपको already PID मिल गया होगा PID के base पे आप अपना business कर सकते हैं और PID को regular registration certificate को convert कराने के लिए आपके पास तीन महीने का समय है उस तीन महीने में आप जो भी information देनी है वो देंगे in the meanwhile जब तक आपको final GST नहीं मिलता है तो भी आप PID के base पे business कर सकते हैं कुछ ऐसे कारोबार जो अभी unconditionally exempted हैं और वो पहले से registered हैं under existing laws तो अगर वो GST में रेजिस्टर कराते हैं तो क्या उन्हें input tax credit मिलेगा मिसाल के तौर पर textile sector के लिए अगर जिस चीज पे आज duty ही नहीं थी अगर वो exempted था तो उससे related कोई भी credit ना तो input stage का आया हुआ है ना finish goods का आया हुआ है तो उसका credit नहीं मिलेगा SSI exemptions बहुत सारे लोग अभी अभी तक अवेल कर रहे थे जो small and sector small and medium जो entities हैं क्या उन्हें भी रेजिस्टर करने पर GST के तहरे इंटू tax credit का लाव मिलेगा अभी फिलाल वो registered है existing laws के तहरे अगर वो आज SSI exemption का benefit ले रहे थे तो वो registered नहीं थे तो अपनी presentation में मैंने कहा था कि ऐसी manufacturing unit जो SSI में थी अब taxable हो रही है तो जो उनके पास raw material पड़ा है या जो finished goods में raw material यूज हुआ है उससे related credit मिलेगा अगर आपके पास duty paying documents हैं अब ऐसी unit से अगर trader ने समान लिया हुआ है तो trader को भी अपनी presentation में मैंने बताया था कि 60% या 40% credit मिलेगा तो trader ने कहां से खरीदा हम यह नहीं देख रहे हैं टेडर को हर उस चीज का credit मिल जाएगा अगर वो unconditionally exempted item नहीं थे बहुत सारे कारोबार के स्थिती में एक जुलाई से पहले कुछ inputs थे वो जोब वर्क के लिए भीज़े गए थे लेकिन वो अभी तब return नहीं हो पाया है तो एस स्थिती में जब वो बन करके आएंगे जॉब वर्क के कमप्रिशन के बाद में एक जुलाई के बाद जब से जिस्टी लाओ होगा तो एस सिस्थिती में treatment क्या होगा जिस्टी के ताहते अगर जॉब वर्क के पास समान गया हुआ था अगर उसने जॉब वर्क करने छे महिने में समान लोटा दिया तो उस पे कोई duty नहीं ना तो जी एस्टी है और ना पुरानी duty लेकिन अगर जॉब वर्क करने छे महिने में नहीं लोटाया तो उस situation में जो प्रिंसिपल था जिसने समान जॉब वर्क को भेजा था उसको जितना उसने इंपुट टैक्स क्रेडिट उन आइटमस पे लिया था जो उसने जॉब वर्क के पास भेजा हुआ था वो बर्स कलना होगा। कि जब आप पेमेंट करेंगे तो टीडिएस नहीं लगेगा क्योंकि टैक्सेबल एक्टिविटी जी रिजीम चुरू होने से पहले ही हो गई। यह जो प्रिंसिपल एजेंट का कंसेप्ट था यह सिरफ स्टेट लॉज में है आज। सेंटर लॉज में नहीं है। तो S.G.S.T. में इसके प्रोविजन किये हुए हैं कि एजेंट को क्रेडिट मिलेगा। कुछ कंडिशन अगर वो सेटिस्फाइ करेगा जो कि S.G.S.T. रूल्स में में मेंचन है। वो कंडिशन है कि एजेंट रेजिस्टर होना चाहिए G.S.T. में प्रिंसिपल और एजेंट दोनों स्टॉक डिक्लेयर करें। प्रिंसिपल बताएगा कि एजेंट के पास कितना पड़ा है, एजेंट बताएगा कि किस प्रिंसिपल का समान मेरे पास कितना है। और वहाँ पे भी वही condition है कि उन से related NYC एक साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए तो अगर ये condition पूरी करेंगे तो agent को भी credit मिलेगा अब इस service sector से जुड़ा एक सवाल है सर बहुत सारे लोग services में deal करते हैं जो advance में उन्होंने service tax pay कर दिया है work contract services के लिए लेकिन जो supply है वो एक जुलाई के बाद आ रही है तो फिर ऐसे में जो GST का treatment है वो कैसे किया जाएगा जितनी service आप GST regime के बाद देंगे उससे related आपको tax देना है अगर आपने पहले ही advance payment कर दिया है tax का तो service tax में आज advance पे भी tax लगता है तो ऐसी situation हो सकती है कि जहाँ पे आपको advance पहले मिल गया हो तो आपने tax भी पहले दे दिया हो लेकिन service हो सकता है आप बाद में दे तो service पहले related अगर आप tax पहले ही दे चुके हैं तो GST में service देने के बावजूद भी आपको tax नहीं देना है क्यूंकि उससे related tax पहले ही आ गया है क्रेडिट को लेकर के एक सवाल है कि I had to make a Sanway credit reversal due to the non-payment prior to the 1st of July 2017 उसके बाद में अगर payment एक जुलाई के बाद आ रही है तो फिर क्या credit को आप allow करेंगे law में provision है कि ऐसी situation में हम credit allow करेंगे क्योंकि आज भी प्रवधान है service tax law में Sanway credit rules में कि अगर आपने credit लिया था आपको non-payment की वज़े से reverse कलना पड़ा जब आप payment कलते हैं फिर credit मिलता है ऐसा ही प्रवधान हमने transitional rule में भी किया हुआ है transition पर अन्तिम सवाल हमारे पास है मेरे जो old contract है वो revise हो गया है उसकी जो कीमते हैं उसमें भी बदलाव आ गया है तो क्या GST के तहर्त जो treatment है उसमें भी कुछ बदलाव आएगा अगर आपका contract जो है उसकी value बढ़ ही है तो आपको बढ़ी हुई कीमत पर GST देना होगा क्योंकि बढ़ी हुई value को हम GST में supply मानेंगे और अगर आपका downward revision हो रहा है तो उसमें आप credit note दे सकते हैं और जो credit note सा treatment है वो हमने पहले ही चल्चा कियो मानें सची महुद है इस वक्त हमें 15 मिनट और हैं तो ask a dia, hashtag ask a dia पर बहुत सारे सवाल जो है वो हमें आये हुए है twitter पे और बहुत सारे media के बंदू हमारे साथ इस वक्त हैं तो अगर आप इजाज़त दें तो हम social media के सवाल और media के लिए इस session को open कर सकते हैं तो पहले चलिए मैं twitter से शुरू करता हूँ इसके बाद अगर कोई media के बंदू है कोई सवाल करना चाहते हैं तो स्वागत है hashtag ask a dia पर पहला सवाल है कि is it necessary to have pan in the name of business? what if the person has pan in his own name? अगर किसी के अपने नाम पे पहन है तो क्या business के कारोबार के नाम पर भी पहन लेना ज़रूरी है जिस ठीक दाहत? अगर वो individual proprietor है तो उसी कुद के पान नंबर पे ही उसको business का registration बिल सकता है individual proprietorship है लेकिन अगर company है तो company का उसको अलग पान नंबर लेना होगा जिस नाम में आप business करें उस नाम में का पहन जरूरी है गुरू प्रसाद जी है वो जानना चाह रहा है कि जो housekeeping materials है जैसे कि cleaning chemicals and consumables हैं उनके लिए GST के detail अगर जानने हो तो क्या कोई सुविधा है किसी portal पर जागर के पता कर सकते हैं जैसे अभी बताया कि वो search facility हमने website पर डाली हुई है किसी भी व्यक्ति को अगर यह जानना है कि मेरे जो product है जिसका मैं trading कर रहा हूं या manufacturing कर रहा हूं उसके ओपर क्या rate है तो product का नाम type करने से वो आ जाता है तो उससे वो पता कर सकते हैं जी पहला सवाल मेडिया से लेते हैं प्लीज सर मैं अनुश कुप्ता नौभरत से मेरा सवाल transition से जुड़ा हुआ है देश के कई शहरों में बड़े कपड़ा व्यापारी जो हैं वो हड़ताल पर हैं उनके stock जो उनके पास रखा हूँ गोदाम है उसको लेकर ही शायद transition की दिक्कत उनको आ रही है क्या सरकार ने इस बारे में उनसे बात की है या बात सीच करने का कोई रादा है देखिए ऐसा है कि जैसे बताया कि जो exempt commodity थी पहले उसके उपर जब आप नए रेजीम में आएंगे पहली बार tax लग रहा है लेकिन उसके उपर क्योंकि पहले tax था ही नहीं कपड़ के उपर और अब GST में पहली बार बना है तो जब पहले tax आप नहीं बढ़े थे मानलो कोई व्यापारी के पास बहुत सारा कपड़ा पड़ा है तो पहले तो उसने कोई नवेट बढ़ा था नए एकसाई जूडी बढ़ा था तो किस चीज की input tax rate मिल सकती है जब कोई tax ही नहीं था जिस item के उपर उसकी input tax rate कैसे दे सकते हैं तो सवाल यह है कि वो item पहली बार अगर tax में आ रही है तो पहली बार तो उनको tax बना ही है पाइप परसन कल मैंने इसकी बात की थी कि अगर आप services एक से ज़्यादा state में से दे रहे है तो आप अगर एक जगव बैटके IT services पूरे देश को दे रहे है तो आपको जरूरी नहीं है हर स्टेट में रेजिस्टर कराना लेकिन अगर आप की और कोई office service देने वाली दूसरे किसी state में भी है जहां से भी आप service का invoice raise कर रहे है तो basic principle इस की जिस state में से आप माल बेच रहे है या जिस state में से आप service को supply कर रहे है उस state में आपको registration लेना होगा लेकिन ये जरूरी नहीं है कि एक जगर पर बैठके आप पूरे इंडिया को service दे सकते है computer की यहां बैठके आप IT की services पूरे इंडिया को दे सकते है लेकिन अगर आपकी एक ही office है पूरे इंडिया में तो फिर आपको एक ही जगर registration कराना है शेशर जी सर एक सवाल ये MRP को लेकर के जो आपने नियम बनाए कि MRP के लिए तो लेवलिंग कर सकते हैं साइट में तमाम कंपनियां और जो रिटेलर्स हैं वो ये कह रहे हैं कि logistic बहुत problem है कि उसमें सब पे माल जो मेरा बचा हुआ उसमें मैं चिपका हूँ अगर वो न जो लोग कहता है कि ये करना जरूरी है अब वो नहीं करेंगे तो क्या होगा वो एक अलग प्रश्न है लेकिन हमारी सबसे अपील होगी सब द्यापारियों को कि इतना मुश्किल काम भी नहीं है इस्टिकर होगेरा लगाना वो कर दे जितनी जल्दी उतना अच्छा है अग पर मान लो बहुत बड़ी आइटेम मास प्रोडक्शन की तो इमीजेटली कम से कम वो अपना रिवाइज MRP न्यूस्पेपर में तो चाप दे न्यूस्पेपर के मादिम से सब को इनफॉम तो कर दे कम से कम और उसके बाद जितना जल्दी हो सके वो MRP बदलने के स्टिकर्स जो है वो प्रोडक्शन के ओपर लगा दे है हमारी वही विंती होगी सबसे सर अगर रिवर्स चार्ज के ताथ इनवाइस आपको जारी करना है तो इसके लिए क्या प्रोसीजर और क्या उसके लिए भी कोई स्टेंडर्ड फॉर्मेट है इसमें जैसा मैंने पहले भी बताय इसमें जो पर्टिकुलर्स रिवर्स चार्ज के लिए अप्लिकेबल है वो भरे जाएंगे और उसका कोई फॉर्मेट नहीं है और रिवर्स चार्ज में इनवाइस तभी इशू करनी है जब आप अन्रजिस्टर्ड परसन से खरीद रहे हैं और अगर पांच अजार रोपे पर डे फ्रॉम वन और मोर परसन है तो मंधली इनवाइस दे जारी करनी जी ट्विटर पर अगला सवाल रंगा स्वामी शेकर का है वो टेक्स्टाइल डीलर है उन्होंने कहा है कि जीस्टी से पहले वो बिलकुल उन पर टैक्स नहीं लगता था और जो टैक्स फ्री इनवा प्रवधान भी कहा था कि क्योंकि टैक्स टाइल एक्जेम्टेट प्रोड़क्ट था उस पे कोई भी टैक्स आज नहीं लगा हूँ है ना तो वैट ना तो सेंटर लेक्स है तो उससे रिलेटिट इनपुट टैक्स क्रेडिट का कोई प्रवधान लौ में नहीं है जी आज service tax में क्या provision नहीं है कि date of issue of invoice और date of payment whichever is earlier तो अगर मेरेको advance मिल गया तो पहले मिल गया invoice जारी कोवने से पहले तो जिस दिन advance मिला उस दिन मेरी tax liability है अगर मेरेको advance नहीं मिला तो जिस दिन मैंने invoice जारी की उस दिन मेरी liability है ये services के case में provision था goods के case में provision था जब आप invoice issue करेंगे उसी दिन tax लगना है goods के case में जैसा मैंने पहले कहा था invoice issue कलनी है जिस दिन आप माल बेच रहे है service के case में प्रवधान है कि आपने service तो दी जिस दिन complete हुई उसके 30 दिन के अंदर आपको invoice issue कलनी है लेकिन अगर आपने 30 दिन के अंदर invoice issue नहीं की तो क्या होगा तो अगर आपने 30 दिन में invoice issue कल दी तो ये माना जाएगा कि जिस दिन आपने invoice issue की उसी दिन service दी थी और अगर आपने 30 दिन में नहीं की invoice issue तो फिर हम determine करेंगे कि आपने service किस दिन complete की थी तो अगर आपने तीस दिन में आपके example में आपका billing cycle 25 जून तक है invoice 10 जूलाई को issue हो रही है आपने payment भी पहले नहीं किया हुआ है जून में तो आप 10 जूलाई को जब आप invoice issue करेंगे तो liability GST किया ही क्योंकि आप जो है date of provision of services date of issue of invoice so 10 जूलाई को मानते हुए GST लगेगा उस case में सुमित सचदेव जी का सवाल है Twitter पे वो यह जाना चाह रहे हैं कि जो aerated drinks है हाला कि उन्होंने confirm नहीं किया अगर rate of tax क्या है लेकिन अगर वो किसी restaurant में इसको serve कर रहे हैं तो फिर जी एस्टी का क्या होगा और उसमें कोई क्या credit भी उन्हें available होगा restaurant में अगर वो aerated drinks serve कर रहे हैं तो उनको credit कैसे मिलेगा और उसका credit तो जब उन्होंने aerated drinks खरीदा होगा तो उसका credit उनको मिला होगा अब जब वो serve करेंगे तो वो एक bill issue करेंगे जिसके कि वो अपने customer से उसका GST चार्च करेंगे let me give more clarification about it restaurant के उप़र अगर non AC है तो 12% rate है AC restaurant तो 18% है और अगर restaurant में liquor serve किया जा रहा है तो भी irrespective of whether it is AC और non AC 18% लगेगा अब सवाल यह कि अब की regime में है हम यह कह रहे कि जितने भी goods consume हो रहे है restaurant में उसके उपड़ जो भी GST लगा है उन सब का credit ले सकते है वो तो input tax credit आपको हर item का मिल सकता है ketchup की bottle आपने खरीदी या aerated drinks करीदे उस सब का आपको वो मिल सकता है input tax credit जी सुरेश रंका यह जानना चाहरा है कि as per service tax activated tin मेरा जो है वो activate नहीं हो क्या होगा transition provision में ऐसा कोई प्रवधा नहीं है कि अगर आप migration करेंगे तभी आपको credit मिलेगा अगर आप fresh registration भी apply कर रहे हैं migration पे नहीं जा रहे हैं तो भी आपको जब registration form बरना है तो पुराना आपका registration number mention करना है आपको registration application तो चाहे आप migration के माधियम से जाएं या नए registration के रूट से जाएं आपको trans one में information देनी है depending upon आप return के माधियम से जा रहे हैं stock के माधियम से जा रहे हैं जैसा हमने चल्चा किया था table five table six table eight उस माधियम से आपको credit मिलेगा जहां तक मिलेगा एक्टिवेट नहीं हुआ है तो आप जो है अपना business कर सकते हैं जैसा हमने कल भी चच्छा की थी एक उभोकता के तौर पर अगर मैं सवाल कर पाँ सार कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे किसी particular item पे कितना tax credit मिल रहा है या फिर जो invoice मेरे सामने आएगी उसमें मेरे उपर कितना tax charge किया गया है input tax credit का मुझे लाब मिल रहा है नहीं एक उभोकता को कैसे पता चलेगा वो काम मुश्किल है वो उभोकता को पताल करना मुश्किल है उभोकता को तो इतना ही देखना है कि जो पहले का exercise duty और weight का मिला कि कितना rate था इस item के उपर और अब GST में कितना आ रहा है तो हम इसके लिए अलग-अलग advertisement के द्वारा लोगों को बता रहे है कि पहले क्या incidence था आप क्या incidence है तो उभोकता को तो अपना total incidence ही देखना है तो मान लोग पहले का incidence 19 परसंट था आप 18 हो गया कितना इंपू track status मिला कितना नहीं वह तंत्र के लिए जरूरी है जानना जहें कितना इंपू track status इसको मिल सकता है और उसने लिया और उसके proportionate उसने price में reduction किया की नहीं किया तंत्र को पता रह सकता है कंजूमर को करना थोड़ा मुश्किल होता है जी राजेश कुमार बेरिया जी जानना चाह रहे हैं ट्विटर के जरीए कमर्शल वेहिकल ओनर जिन्हों ने अभी तक सीनो टीशू नहीं किया है और वो किसी जी टीए से जो वेहिकल्स हैं वो हायर करते हैं तो क्या उनको जी एस्टी के अंतरगत रेजिस्ट्रेशन कराना ह होगा जी जहां पे जी टीए है उसमें तो रिवर्स चार्ज का प्रवधान है कि जो है जो रिसीपियन्ट है कुछ पर्टिकुलर केटिगरीज में उसमें उनको जी एस्टी देना है लेकिन अगर वो इशू नहीं कलते हैं और जी टीए नहीं है तो जो सर्विस प्रोवाइ सर्माली जी मेरा दिल्ली में मेरी कंपनी है और बॉंबे हम जाकर रुकते हैं वहाँ पे होटल में बिल चुकाते हैं तो वहाँ के इंपूट वहाँ जो टैक्स चुकाते हूं इंपूट टैक्स करेट के लिए बॉंबे में क्या रिश्टाट होना महराश्टा में रिश्ट अवर्ड आई महरास्टा ही है तो जो होटल है वो आपसे CGS और SGST चार्ज करेगा आपका महरास्टा में कोई registration है नहीं दिल्ली में registration तो आप उस credit को नहीं ले पाएंगे क्योंकि अगर वो GST लगा होता तो आप credit ले सकते थे लेकिन क्योंकि CGST और SGST लग रहा है तो आप जो है उसका credit नहीं ले पाई फाइनल इस प्रोग्राम में केवल दो मिनट बचा है श्री अडिया जैगर कोई closing comment आपकी तरफ से है स्वागत मैं आप सब का धन्यवाद करता हूँ कि इस कारेकरम को बड़ा अच्छा समर्थन आप लोगों ने दिया हमारी ये कोशिश है कि ये कारेकरम के जरिये हम देश के लाखो व्यापारियों और कारोबारियों तक पहुंच सके लाखो कंजूमर तक पहुंच सके एक comment हमको जो मिला है वो ये है कि इस कारेकरम का जो टाइमिंग है वो व्यापारियों के लिए अनुकुल नहीं है साड़े चार से साड़े पांच में व्यापारी ज्यादा तर अपने वेख़ाई में बिजी होते है तो उनके लिए हमारी विन्ती ये है कि इस कारेकरम का काफी repeat भी कुछ चैन यूट्यूब का लिंक तो आप यूट्यूब से उसको निकाल के एक दूसरे को बेच सकते है और जब भी आपको कन्विनेंस हो अपने मोबाइल फॉन में भी देख सकते है और अपने कंप्यूटर में भी कभी भी देख सकते है धन्यवार बहुत शुक्रिया राजयस स्चि करेंगे और आज के जो कारेकरम का आप रिपीट टेलेकास जीडी निउस पर कल सुबह नौ से दस के बीच में देख सकते हैं तो नौ से दस वो प्रोग्राम देखिए और उसके बाद ग्यारा से बारा यहां पर लाइग नैशनल पर जाए और रिकार्ड कीपिंग पर इस क् की मास्टर क्लास के दूसरे दिन सिर्फ इतना ही दीजे इजाज़त नमस्कार